जय हिंद दोस्तों, नमस्कार, सुप्रभात। कैसे हैं आप? मैं हूं देवदत्त मिश्रा, आपके अपने चैनल Coaching Junction पर प्रतिदिन की तरह लेकर के आया हूं करंट अफेयर की श्रृंखला, जिसमें हम प्रतिदिन देखते हैं परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण करंट अफेयर के प्रश्न जो अभी हाल ही में न्यूज में रहे हैं, चर्चा में रहे हैं। शुरुआत करते हैं इस एक प्रश्न के साथ, इस एक घटनाक्रम के साथ। संसद में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जानकारी दी कि भारत और चीन के सैनिक पंगोंग झील इलाके से हटने शुरू हो गए हैं। दोनों देशों की सेनाएं पंगोंग झील पर जो है एकदम एक दूसरे के सामने जो है डटी हुई थी। वहां से जो है दोनों देशों में सहमति बन गई है कि दोनों देशों की सीमाएं अपने अपने पुराने पोस्टों पर वापस चली जाएंगी। यानी कहने का मतलब यह इस समय जो तनातनी है पिछले 8-9 महीने से, उस 9 महीने के पहले की स्थिति पर चीन जाने को तैयार हो गया है। जो फिंगर इलाका होता है, जिसको आप 8 प्रकार के पहाड़ों से समझते हैं, अगर मैप देखा जाए तो ये देख रहे हैं, ये पैंगोंग झील का इलाका है। थोड़ा सा मैंने इसको बड़ा करके रख दिया है। ये है आपका पैंगोंग झील का इलाका, ठीक। ये मैंने पीले लाइन से जो है इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। ये है पैंगोंग झील। पैंगोंग झील की अवस्थिति को आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि पैंगोंग झील जो है आधा कुछ हिस्सा इसका जो है पड़ता है भारतीय सीमा में और कुछ हिस्सा पड़ता है चीन की सीमा में। देख रहे होंगे भारत चीन की जो सीमा रेखा है वह सीमा रेखा इधर से गुजरती है। यानी पूरा जो पंगोंग लेक है, पूरा जो पंगोंग सो है, पूरा जो पंगोंग झील है, कुछ हिस्सा उसका भारत में पड़ता है, कुछ हिस्सा कहाँ पड़ता है, चीन में पड़ता है। और यही जो है इसी इलाके में जो है 8 प्रकार के जो है पहाड़ी हैं जिसे फिंगर के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना, जिसको क्या कहते हैं, फिंगर 1, फिंगर 2, फिंगर 3, ऐसे करके जब तनातनी शुरू हुई थी भारत और चीन के बीच में, तो भारत ये मानता है कि फिंगर 8 तक क्या है उसका क्षेत्र है, यहाँ तक क्या है भारत की सीमा है, फिंगर 8 के आगे तक भारत की सीमा है। और दोनों जो है यानी फिंगर 3 से लेकर के, फिंगर 3 का मतलब यह प्रतीकात्मक नाम है केवल, ताकि जो है दर्शाया जा सके कि ये पहाड़ी जो है फिंगर 3 है, ये पहाड़ी क्या है फिंगर 8 है, ठीक है ना। दोनों के बीच जो है दोनों देशों की सेनाएं अभी तक गश्त किया करती थी, लेकिन 9 महीना पहले क्या हुआ था, चीन की सीमा जो है सेना फिंगर 4 तक पहुंच गई थी और फिंगर 4 से जो है हटने का जो है नाम नहीं ले रही थी। आपने देखा था कि इसके बाद जो है गलवान वैली में, गलवान घाटी में जो है दोनों देशों की सेनाओं के बीच जो है झड़प हो गई, जिसमें भारतीय सेना के लगभग 20 से ज़्यादा जवान मारे गए थे।
तो इस मुद्दे पर जो है भारत और चीन दोनों देशों की सेनाओं में सहमति बनी है कि दोनों देशों के सेनाएं जो है उस तनातनी वाले इलाके से अपनी सेनाओं को पीछे करेंगी। कहने का मतलब चीन को यह समझ में आ गया है 8-9 महीने के दौरान कि भारत जो है पीछे हटने वाला देश नहीं है, बहुत मजबूती से भारत अपनी सीमाओं की सुरक्षा करेगा। अब परीक्षा के दृष्टिकोण से आपके लिए क्या प्रश्न है, क्या महत्वपूर्ण है, क्या बन सकता है? तो पेंगोंग झील का नाम ज़्यादा आता है, इसको पेंगोंग सो भी कहते हैं। सो का मतलब तो सो, ठीक है ना, इसको क्या कहते हैं, पेंगोंग सो। सो मतलब होता है लद्दाखी भाषा में झील। तो एक प्रश्न ये बनता है कि अगर आपने कभी पेंगोंग नाम सुना ही नहीं हो तो जानने में दिक्कत आएगी, या जानते हैं आप पेंगोंग का नाम सुना है लेकिन परीक्षा के दिन आपके दिमाग में क्लिक नहीं किया कि पेंगोंग झील किस राज्य में था। तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए देख लेते हैं, जान लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी झील लद्दाख राज्य में है। मान लीजिए एक प्रश्न बना दिया गया, करंट अफेयर से संबंधित है, ठीक, कौन सी झील लद्दाख राज्य में है? चार विकल्प हैं, सांभर झील, पेंगोंग झील, लोकताक झील और चिल्का झील। ठीक, तो आपने सुना है कि पेंगोंग झील पर ही जो है तनातनी चल रही है और पेंगोंग झील कहाँ है? लद्दाख राज्य में। तो आप सही विकल्प क्या टिक करेंगे? वो टिक करेंगे पेंगोंग झील। दूसरी बात पेंगोंग झील के बारे में जानेंगे कि यह खारे पानी की झील है, ठीक है ना। कैसी झील है? खारे पानी की झील है, ठीक है ना, मीठे पानी की झील नहीं है। जैसे सांभर झील है, सांभर झील कहाँ है? सांभर झील है राजस्थान में। लोकताक झील है, यह भी बहुत ही फेमस झील है। इस झील को भी तो आप बिल्कुल नोट करके लिख करके रख लीजिए। मणिपुर की झील है, बहुत ही फेमस है। मणिपुर की सांस्कृतिक एकता, विविधता आदि की प्रतीक है। और इस झील में एक पार्क बना है, कीबुल लेमजो पार्क, ठीक है ना, क्या नाम है उसका? उस झील का नाम है कीबुल लेमजो पार्क, ठीक ना, ठीक। तो जो कीबुल लेमजो पार्क है, मैं यहां लिख दे रहा हूं, इस पार्क को जान लीजिएगा, कीबुल लेमजो राष्ट्रीय पार्क या राष्ट्रीय उद्यान मणिपुर के अंदर पार्क है। यह जो है दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ पार्क है। तैरता हुआ पार्क कहने का मतलब जो लोकतक झील बनी हुई है मणिपुर में, उसी झील में जो है यह क्या है, वह उद्यान सम्मिलित है। यानी यह क्या है, दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ उद्यान है, ठीक है ना। चिल्का झील, चिल्का झील भी बहुत फेमस झील है, यह उड़ीसा राज्य में स्थित है, ठीक। समझ में आया आपको? चलते हैं अगले न्यूज की तरफ, एनालिसिस करते हैं और देखते हैं परीक्षा के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट प्रश्न। प्रश्न है, प्रश्न डायरेक्ट है, प्रश्न है हाल ही में डैश दिया है, राज्य का 31वां जिला विजयनगर बनाया गया। अखबार आप पढ़ रहे होंगे तो आपको पता चल गया होगा कि कर्नाटक राज्य, कौन सा राज्य? कर्नाटक राज्य ने एक नया जिला बनाने की घोषणा की, नोटिफिकेशन जारी किया और उस नए जिले का नाम है विजयनगर, ठीक है ना। कर्नाटक का एक जिला है बेल्लारी, बेल्लारी के कुछ हिस्सों को काट करके विजयनगर जिला नया बनाया गया और इसको बनाने का मुख्य कारण ये है कि विजयनगर की जो ऐतिहासिक धरोहर है उसको थोड़ा सा सजोने में जो है या उसको अलग पहचान देने में इस जिले का प्रमुख काम हो जाएगा, ठीक है ना। मतलब विजयनगर की ऐतिहासिक धरोहर के कारण जो है विजयनगर को क्या बना दिया गया, एक नया जिला बना दिया गया। तो करंट अफेयर के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण क्या है? करंट अफेयर के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण यह है कि जो विजयनगर जिला बनाया गया है वह कहाँ है? कर्नाटक में है, ठीक है ना। किस राज्य में है? कर्नाटक राज्य में स्थित है। विजयनगर साम्राज्य आप जानते होंगे, अगर आपने मध्यकालीन भारत पढ़ा होगा तो विजयनगर जो है एक बहुत ही प्रसिद्ध साम्राज्य था, बहुत ही जो है समृद्ध साम्राज्य था, ठीक है ना। इसकी स्थापना जो है हरिहर एवं बुक्का नाम के दो भाइयों ने की थी, ठीक है ना, हरिहर एवं बुक्का। और इस राज्य पर लगभग जो है 210 वर्षों तक जो है, कह लीजिए आप 200 से 300 वर्षों तक जो है अलग अलग वंशों के राजाओं ने राज्य किया, ठीक है। सबसे प्रसिद्ध राजा जो विजयनगर के हुए वो थे कृष्णदेव राय। कौन थे? कृष्णदेव राय। यह जो है कला और स्थापत्य की दृष्टि में बहुत ही ज़्यादा रुचि लेते थे। अपने मंत्रिमंडल में कलाओं से मतलब कह लीजिए विभूषित विद्वानों को जो है प्रमुख जगह दिया करते थे। ये आपको दिख रहा होगा फिगर, यह जो है विजयनगर साम्राज्य की समृद्ध ऐतिहासिकता को प्रदर्शित करता है। हम्पी का जो मंदिर है, हम्पी का कह लीजिए विरूपाक्ष का जो मंदिर है, परीक्षा में यह भी पूछा जाता है कि विरूपाक्ष मंदिर कहाँ है, तो विरूपाक्ष मंदिर है हम्पी में। हम्पी जो है ये भी कहा जाता है कि सुग्रीव का जो है क्षेत्र था। किसका क्षेत्र था? राजा सुग्रीव का क्षेत्र था, ठीक है ना। हम्पी शहर जो है वह तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे? तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है। यानी विजयनगर राज्य की जो नदी थी प्रमुख वो कौन सी थी? तुंगभद्रा थी, ठीक है ना। अगर आप स्थापत्य कला के दृष्टिकोण से देखेंगे तो पाएंगे कि जो है इसका जो है आर्किटेक्चर कितना ज़्यादा जो है सुंदर, कितना ज़्यादा जो है इसमें नक्काशियाँ गढ़ी गई थी। यानी जो आप कहते हैं दक्षिण शैली, दक्षिण शैली का कितना बढ़िया, कितना प्रसिद्ध मंदिर है। और एक बात और जान लीजिए कि इस हम्पी के मंदिर को, इस हम्पी के क्षेत्र को 2003 में यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल घोषित कर दिया था, ठीक है ना। यानी हम्पी शहर क्या है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, इस बात को भी आप ध्यान रखेंगे ना, विश्व धरोहर स्थल। ठीक, तो यह शहर बहुत ही महत्वपूर्ण है ऐतिहासिकता के दृष्टिकोण से, परीक्षा में भी प्रायः पूछा जाता रहा है। इस प्रश्न को आप, इस राज्य को आप ध्यान दिएंगे, ठीक है। current affairs का जब यह वीडियो समाप्त होगा तो एक बार मेरा अनुरोध है कि आप विजयनगर साम्राज्य के बारे में किताबों में या विकिपीडिया पर जरूर पढ़िएगा, उसकी ऐतिहासिक समृद्धता के बारे में आप जरूर जो है एक बार रुचि लीजिएगा। देखते हैं अगला न्यूज क्या है और अगला प्रश्न क्या है। न्यूज ये है, भीम बैठका में मिला धरती के सबसे प्राचीन जीव डिकिनसोनिया का 5700 लाख वर्ष पुराना जीवाश्म। आप इतिहास खोलेंगे और प्राचीन इतिहास की जो एक किताब आती है कला और संस्कृति से संबंधित, तो एनसीईआरटी की किताब में आप जाएंगे तो भीमबेटका के बारे में बहुत ही डिटेल से, भीमबेटका की चित्रकारी के रूप में बहुत ही डिटेल से उसमें जो है बताया गया है। बहुत ही प्रसिद्ध जगह इसलिए है क्योंकि मानवीय सभ्यता का, पूरे मानवीय सभ्यता का भारतीय उपमहाद्वीप में, कहा भारतीय उपमहाद्वीप में पूरे मानवीय सभ्यता का अगर कुछ कल्चरल पेंटिंग्स वगैरह कहीं प्राप्त हुआ है तो वो प्राप्त हुआ है भीमबेटका की गुफा में, ठीक है ना, भीमबेटका की गुफा में। यहाँ आप भीमबेटका देख करके कंफ्यूज ना हो, कुछ लोग यह मानते थे कि यह जो गुफा है यह भीम की गुफा थी, तो इसलिए इसको क्या कहा जाता था, भीम बैठका कहा जाने लगा था, ठीक है ना। बाद में इसको, इसका ऑफिशियल नाम क्या कर दिया गया, भीमबेटका कर दिया गया। यह किस राज्य में स्थित है, तो इस बात को नोट कर लीजिएगा। भीमबेटका की गुफा मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है, भोपाल से कुछ ही किलोमीटर की दूरी पर यह अवस्थित है। यहाँ जो है मानव सभ्यता के बसने की, जैसे आप इतिहास का क्रम पढ़ते हैं ना, क्या पढ़ते हैं, पूरा ऐतिहासिक काल, उसके बाद फिर आते हैं पाषाण काल, ताम्र पाषाण काल, ये सब पढ़ते हैं। तो जो आदमियों के बसने की, मनुष्यों की बसने की बस्ती प्रारंभ हुई, शुरुआत हुई जीवन का, तो वह जो है उस समय के दौरान की स्थिति जो है, उस दौरान बसने का जो साक्ष्य है वो कहाँ से प्राप्त हुआ था, वह प्राप्त हुआ था भीमबेटका की गुफाओं से। यहाँ जो है पहली बार मानवों के, भारतीय उपमहाद्वीप में पहली बार मानवों के आश्रय स्थल प्राप्त हुए थे। यानी कह लीजिए कि पूरे भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे पुराना मानवों का जो आश्रय स्थल है वो कौन सा है, भीमबेटका है। और भीमबेटका की गुफाएं इसलिए प्रसिद्ध है क्योंकि वहां से पता चलता था कि आदमी जो है चित्रकला में भी निपुण हो गया था। ये आप पेंटिंग से देख रहे होंगे तो आदमी जो है खाली समय में जिस प्रकार की गतिविधियों में रुचि लेता था उस प्रकार की पेंटिंग भी करता था। तो आप देख रहे होंगे आदमी कोई घोड़ा पर बैठा है, कोई जो है हाथों में भाला वगैरह लिया है। तो यह उस दौरान की जो है आदमी की जीवनचर्या को भी प्रदर्शित करता है कि आदमी कैसे शिकार करता था, ठीक है ना।
चलिए देखते हैं अगला प्रश्न और अगला न्यूज क्या है। अगला न्यूज है, हाल ही में संसद में प्रमुख बंदरगाह प्राधिकरण विधेयक 2020 पारित हुआ है, ठीक है ना। अभी इसको विधेयक इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि जब तक राष्ट्रपति के हस्ताक्षर नहीं होते तब तक कोई विधेयक विधेयक ही रहता है। जब राष्ट्रपति के हस्ताक्षर हो जाते हैं तो वह विधेयक क्या बन जाता है, कानून बन जाता है, यानी वह विधेयक क्या बन जाता है, एक्ट बन जाता है, ठीक ना। अभी राष्ट्रपति का हस्ताक्षर नहीं हुए थे इसलिए इसे क्या कहा गया, इसे विधेयक कहा गया, ठीक ना। चलिए देखते हैं क्या है। हाल ही में संसद में प्रमुख बंदरगाह प्राधिकरण विधेयक 2020 पारित हुआ, यानी एक प्रकार की अथॉरिटी बनाई जा रही है। कौन सी? प्रमुख बंदरगाह प्राधिकरण। जैसे आप देखते होंगे प्रयागराज विकास प्राधिकरण, लखनऊ विकास प्राधिकरण, उसी प्रकार की एक अथॉरिटी बनाई जा रही है, मेजर पोर्ट्स अथॉरिटी। क्या बनाई जा रही है? Major ports authority. कहने का मतलब प्रमुख बंदरगाह प्राधिकरण, ठीक है ना। इसका काम क्या होगा यही पूछा जा रहा है कि इस विधेयक का क्या उद्देश्य है, ठीक है ना। तो इस विधेयक का उद्देश्य है बंदरगाहों के संस्थागत ढांचे का आधुनिकीकरण करना एवं निर्णय लेने की प्रक्रिया में पूर्ण स्वायत्तता लाना। जैसे कोई देश का जो 12 प्रमुख बंदरगाह हैं, उन 12 प्रमुख बंदरगाहों को इस अथॉरिटी के अंदर रखा जाएगा। किस अथॉरिटी के अंतर्गत? मेजर पोर्ट अथॉरिटी के अंतर्गत रखा जाएगा और उसे जो है एक बोर्ड संचालित करेगा, ठीक है ना। हर एक पोर्ट का क्या होगा, पोर्ट का जो प्रशासन है, पोर्ट का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, उसे एक बोर्ड संचालित करेगा ताकि जो डिसीजन मेकिंग है वो बहुत ज़्यादा ऑटोनॉमस हो सके, उसको स्वायत्तता मिल सके, पारदर्शिता आ सके और ये जो पोर्ट्स हैं वो कॉम्पिटेटिव बन सके। उनके जो इंफ्रास्ट्रक्चरल ढांचा है, उनका जो संस्थागत ढांचा है वो क्या किया जा सके, उसको आधुनिकीकृत किया जा सके। यह जो है इस विधेयक का क्या है, महत्वपूर्ण लक्ष्य है। देखते हैं और क्या न्यूज में रहा है। न्यूज में रहा है विज्ञान में प्रश्न ही पूछ लिया गया है, विज्ञान में महिलाओं व लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो कल यानी 11 फरवरी को महिलाओं एवं लड़कियों का विज्ञान में अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया था। कभी कभी परीक्षा में पूछा जाता है दिवस से संबंधित प्रश्न, तो एक बार दिमाग में डाले रहिएगा। सही जवाब क्या है, 11 फरवरी है। ये तीन विकल्प दिए गए हैं, ये तीन विकल्प भी बहुत ही महत्वपूर्ण विकल्प हैं, अगर थोड़ा सा ध्यान दे लेंगे तो महत्वपूर्ण हो जाएगा। 5 जून को क्या मनाया जाता है? 5 जून को मनाया जाता है पर्यावरण दिवस, ठीक है ना। क्या मनाया जाता है? पर्यावरण दिवस। 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है और 2 अक्टूबर को मनाया जाता है गांधी जयंती।
गांधी जयंती के अलावा इसी दिन को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस। क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस। ठीक, तो इसी प्रश्न के साथ जो है हम आज का यह वीडियो समाप्त करेंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसका लिंक जो है फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर आदि पर शेयर करें। हमारा Coaching Junction का ऐप प्ले स्टोर पर उपलब्ध है, प्ले स्टोर पर जाएं और Coaching Junction ऐप को जरूर डाउनलोड करें। अच्छी पढ़ाई करें, अपना करियर बनाएं। जय हिंद, नमस्कार, आपका दिन शुभ रहे।